नबश्कार दोस्तों आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में जिसमें अस्ट्रोलोजी की और सपनों के बारे में जानकारी दी जाती है तो सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब जुरूर कर ले ताकि यहाँ पर हर सपने की जानकारी और एस्टरोलोजी की नई अपडेट आपको मिलती रहे तो आज हम बात करेंगे सपने में गनेश जी को देखना या गनेश जी की मूर्ती को देखना अगर किसी को सपने में गनेश जी अगनेश जी की मूर्ती दिखती है तो आप गबराएं नहीं यह बहुत ही शुब सपना है ये बहुत ही शुब संकेत है इसका अर्थ है कि आपका कोई काम बविश्य में बनने वाला है अच्छा कारे बनने वाला है जैसे कि आपने सोचा है कोई गर लेना है तो आप गर खरीज सकते हैं या आपके कोई जोब लगनी है या कहीं से आपका कोई धनाना है या एक नई शुरुवात नई जिन्दिकी की शुरुवात इसका एक संकेत है तो जिनको की गनेश जी दिखें सपने में या गनेश जी की मूर्ती दिखें ये एक शुब सपना है तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है यह सपना बहुत ही कम लोगों को आता है बहुत ही पुन्य करने वाले लोगों को आता है बहुत कम लोगों को यह सपना आता है तो आप बहुत ही लखी हैं जिनको यह सपना आया है बहुत ही शुप संकेत है तो भगवान का गुंगान करते रहें बगवान का नाम लेते रहें ताकि आप अच्छे करम करते रहें और आप अच्छा फल उनका पाते रहें और सबसे जरूरी बाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और नोटिफिकेशन का बटन भी जरूर दबा दे ताकि आपको हर वीडियो की जानकारी मिलती रहे क्योंकि इस चैनल पर हर सपने की सटीक और बिल्कुल सही जानकारी दी जाती है तो आगे मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ धन्यवाद जैश्री राम झाला वीडियो को ही जानकारी मिलाद Mae क्योंकि एक अन्या आता हुआ है झाला करत Tाक